Hello students, welcome you on my YouTube channel. This is Vikas Garg. Today we will start a new chapter number 3 of accountancy, that is admission of a new partner. Students, जो ये चैप्टर हम करेंगे admission of a new partner, इसमें एक पार्टनर एडमिट होगा, राइट। और ये चैप्टर बहुत बहुत और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बोर्ड में यहाँ से एक 8 मार्क्स का क्वेश्चन, लॉन्ग क्वेश्चन आता है, राइट। तो इसको हम स्टार्टिंग से ही समझ के चलेंगे क्योंकि ये स्टेप बाय स्टेप चैप्टर है। जब स्टार्टिंग से हमें समझ में आएगा तो भी हम, तभी हम जो लॉन्ग क्वेश्चन इसका अटेम्प्ट कर पाएंगे। स्टूडेंट देखिए, सबसे पहले इस एडमिशन ऑफ अ पार्टनर का मतलब क्या है। इसमें एक नया पार्टनर फर्म में एडमिट होगा, यानी कि अगर पहले हमारी फर्म में दो पार्टनर हैं और एक नया पार्टनर और आ जाएगा तो टोटल तीन पार्टनर हो जाएंगे, राइट। तो देखिए एडमिशन ऑफ अ पार्टनर का मीनिंग क्या है। Admission of a partner means entry of a new partner with the consent of other partner, यानी कि जो भी नया पार्टनर फर्म में एडमिट होगा वो अदर जो भी पार्टनर है उन सब की सहमति से, उन सब की कंसेंट से ही एडमिट होगा, राइट। तो अब जैसे मान लो पहले तीन पार्टनर थे, एक्स वाई जेड तीन पार्टनर थे, ए एक नाम का फोर्थ पार्टनर आ गया, तो अब आगे जाके फोर्थ पार्टनर हो जाएंगे। तो देखिए स्टूडेंट, जब नया पार्टनर आएगा he will bring the agreed amount as capital, क्योंकि जब कोई नया पार्टनर आएगा, जैसे सपोज कीजिए तीन पार्टनर थे एक्स वाई और जेड, अब एक नया पार्टनर फर्म में आएगा तो वो कुछ ना कुछ कैपिटल भी लेके आएगा, क्योंकि बगैर कैपिटल लगाए कोई भी पार्टनर नहीं बन सकता एक फर्म में, क्योंकि उसमें को कैपिटल के रूप में कुछ ना कुछ पैसा लगाना पड़ेगा, राइट। तो bring the new partner bring the agreed amount as capital and goodwill, और वो कुछ पैसा गुडविल का भी लेके आएगा। स्टूडेंट्स लास्ट चैप्टर में हमने किया था कि गुडविल क्या होता है। देखिए जैसे कुछ पार्टनर हैं, उन्होंने 10 साल पहले मिलकर एक बिजनेस स्टार्ट किया था और आज 10 साल के बाद एक चौथा नया पार्टनर आ रहा है, क्योंकि 10 साल पहले जब बिजनेस स्टार्ट किया था तो उतने प्रॉफिट नहीं होते थे जितने प्रॉफिट आज होते हैं, राइट। तो जो उन तीनों पार्टनर्स ने मेहनत करके आज जिस बिजनेस को जहां पे स्टैंड किया है, यानी कि 10 साल पहले जब बिजनेस स्टार्ट किया था तो उनका जो प्रॉफिट था एक साल का 1 लाख रुपए होता था, और जब आज 10 साल हो चुके हैं तो उन्होंने अपनी मेहनत से उस प्रॉफिट को बढ़ाकर 6 लाख रुपए 7 लाख रुपए तक बढ़ा दिया है। तो वो उनकी मेहनत का नतीजा है। अब जब आज एक नया पार्टनर आएगा तो वो कुछ ना कुछ प्रॉफिट में भी शेयर लेगा, ऐसा तो है नहीं कि वो बिना प्रॉफिट के आएगा। तो जो उन्होंने पुरानी मेहनत की हुई है तो वो उस मेहनत के बदले उससे कुछ ना कुछ गुडविल का पैसा भी लेंगे। इसको कैसे ट्रीटमेंट करेंगे आगे चल के हम उसके बारे में डिटेल डिस्कस करेंगे स्टूडेंट्स। तो अब इसने बताया, देखिए जब एक नया पार्टनर फर्म में आएगा तो वो कैपिटल का पैसा भी लेके आएगा और गुडविल का भी पैसा लेके आएगा, जिसको हम प्रीमियम फॉर गुडविल भी बोलते हैं, to acquire the right of share the future profit of the firm. यानी कि वो जो फ्यूचर में प्रॉफिट लेगा फर्म के प्रॉफिट में से जो शेयर लेगा उसके लिए वो कैपिटल का और गुडविल का पैसा लेके आएगा, राइट।
उसके बाद आता है students, a new partner acquire two main rights in the firm. जब एक नया पार्टनर फर्म में एडमिट हो जाएगा तो उसके क्या राइट्स रहेंगे? Right to the share of the assets and assets and liabilities of the firm. जो फर्म की असेट्स और लायबिलिटीज होंगी उसमें एक नए पार्टनर का शेयर हो जाएगा। और दूसरा right to share future profit of the firm, और जो भी फर्म के प्रॉफिट या लॉस होंगे, ऐसा नहीं है कि लॉस में नहीं, जो फ्यूचर के में प्रॉफिट होंगे या लॉस भी होंगे तो वो उसमें भी हिस्सा लेगा। प्रॉफिट होंगे तो उसमें शेयर करेगा, लॉस होगा तो उसको भी बियर करना पड़ेगा उसको। तो अब जब नया पार्टनर फर्म में एडमिट हो जाएगा स्टूडेंट, तो उसके क्या इफेक्ट बिजनेस पर पड़ेंगे, क्या इफेक्ट फर्म पर पड़ेंगे। देखिए, old partners comes to an end, यानी कि जो ओल्ड पार्टनरशिप है वो खत्म हो जाएगी, and the new partners comes in the existence, और नए पार्टनर का एक रिकॉन्स्टिट्यूशन हो जाएगा। रिकॉन्स्टिट्यूशन का मतलब होता है रिक्रिएशन, यानी कि हमने पहले भी फर्स्ट सेकंड चैप्टर में पढ़ा था स्टूडेंट्स कि अगर कोई भी ओल्ड पार्टनर किसी भी कारण से अगर खत्म होती है तो एक नई पार्टनर का असिस्टेंस हो जाता है, एक नई पार्टनर का निर्माण हो जाता है, राइट। देखिए अब इसमें क्या क्या करेंगे स्टूडेंट्स, हम असेट्स और लायबिलिटीज का रिवैल्यूएशन करेंगे। रिवैल्यूएशन कैसे करेंगे आगे जाके हम करेंगे। देखिए इसका रीजन क्या होता है, क्योंकि आपको पता है जो भी असेट्स या लायबिलिटीज हम दिखाते हैं वो हमेशा हम ओरिजिनल कॉस्ट पर दिखाते हैं, मार्केट वैल्यू पर नहीं दिखाते। तो उससे क्या हुआ होगा, जब एक नया पार्टनर आएगा तो हो सकता है किसी असेट्स की वैल्यू घट गई हो, या ये भी हो सकता है किसी वैल्यू बढ़ गई हो, इंक्रीज हो गई हो। इसी प्रकार से किसी भी लायबिलिटी का इंक्रीज हो गई हो या डिक्रीज हो गई हो तो वो सारे रिकॉर्ड नए पार्टनर के हिस्से में नहीं जाएंगे। क्यों नहीं जाएंगे? क्योंकि देखिए अगर मान लो सपोज कीजिए जो आज एक नया पार्टनर ए फर्म में एडमिट हुआ है, उससे पहले फर्म ने एक बिल्डिंग परचेज कर रखी थी फोर लाख रुपीज की, और आज उसकी कीमत सिक्स लाख रुपीज है। तो जो दो लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ है तो उसमें तो नए पार्टनर का कोई मतलब ही नहीं है, कोई शेयर ही नहीं है। तो वो क्या करेंगे, जो भी तीन पार्टनर थे एक्स वाई जेड, जो भी इनकी प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो थी, वो उस प्रॉफिट को अपने हिस्से में बांट लेंगे। इसी प्रकार से अगर कोई लॉस भी हुआ हो, मान लो कोई असेट्स कम हो गई हो, पहले दस लाख रुपए की परचेज की थी, अब वो छह लाख रुपए की हो गई, तो चार लाख का लॉस हो गया, तो भी जो नया पार्टनर आएगा उसका उस लॉस में कोई शेयर नहीं होगा, तो वो भी लॉस जो है डिस्ट्रीब्यूट करेंगे ओल्ड पार्टनर, राइट। तो इसकी डिटेल हम आगे पढ़ेंगे आने वाले टॉपिक में। The goodwill of the firm is valued या रीवैल्यूड भी बोल सकते हैं। जो गुडविल होगी स्टूडेंट्स उसको भी रीवैल्यूड करेंगे और उस गुडविल से जो भी हिस्सा होगा उस नया पार्टनर ले आएगा, राइट स्टूडेंट्स, कंपनसेट किया जाएगा। अभी इसकी भी डिटेल में डिस्कस करेंगे। और जब नया पार्टनर फर्म में आएगा स्टूडेंट्स तो हमें क्या क्या एडजस्टमेंट करनी पड़ेगी। देखिए न्यू प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो निकालनी पड़ेगी, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल करना पड़ेगा, accounting treatment of revaluation and assets and liabilities भी करना पड़ेगा, रिजर्व का भी ट्रीटमेंट करना पड़ेगा और कैपिटल्स को भी एडजस्ट करना पड़ेगा। इन सभी को भी जो भी एडजस्टमेंट है हम टॉपिक वाइज जो है हम करते जाएंगे। आज हम इस वीडियो में कैलकुलेशन ऑफ न्यू प्रॉफिट्स सीखेंगे स्टूडेंट्स।
देखिए स्टूडेंट्स, सबसे पहले calculation of new profit sharing ratio, इसको कैसे सीखते हैं, हम बहुत इजी तरीके से सीखेंगे स्टूडेंट्स। देखिए इसमें फर्स्ट मेथड से मैं पहले अपनी लैंग्वेज में आपको समझाता हूं। सपोज कीजिए A and B are partner, A और बी दो पार्टनर है स्टूडेंट्स, मान के चले। पहले मैं आपको परसेंटेज के मेथड से सिखाता हूं, बिल्कुल इजी मेथड से। मान लो ए का मेथड, ए का जो प्रॉफिट में हिस्सा है वो 60% है और बी का जो है वो 40% है। आपको पता है टोटल शेयर 100% होता है किसी भी चीज का, तो उसमें जो 60% है वो ए ले रहा है और 40% जो है वो बी ले रहा है, राइट। अब सी आ गया एक नया पार्टनर फर्म में और ये बता दिया कि वो 20% शेयर के लिए आएगा। अब ये देखिए टोटल शेयर तो 100% होता है, जिसमें ए 60 ले रहा है, बी 40 ले रहा है। अब सी जो है वो 20% कहां से लेगा, कहां से लेगा? या तो ए उसको दे या बी उसको दे या कुछ पार्ट ए दे या कुछ पार्ट बी दे, तभी वो हिस्सा बन पाएगा, क्योंकि टोटल परसेंटेज तो 100 होती है। तो देखिए जैसे टोटल परसेंटेज 100 होती है, हमने क्या निकाला, टोटल शेयर कितना हुआ, टोटल शेयर हुआ स्टूडेंट 100%, राइट। हमने क्या किया, जो सी का शेयर है, सी शेयर, हमने क्या किया, 100 में से 20% शेयर उसका दे दिया, यानी कि अब 80% शेयर बच गया। अब 80% शेयर किसका बच गया, ए का और बी का। ए का और बी का जो है ये 80% बच गया, क्योंकि सी का तो हमने पहले ही निकाल दिया। अब ए का कितना, बी का कितना, क्वेश्चन में इसने कुछ गिवन नहीं किया, इसने जस्ट इतना बोला है हमारे क्वेश्चन में, A and B are the partner in the ratio of 60% and the 40% and C is admitted for the 20% and find out the new ratio. इसने ये नहीं बताया कि ए ने कितना सेक्रीफाइस किया या बी ने सी ने ए से कितना लिया और बी से कितना लिया। तो हम कैसे करेंगे, जितना पहले शेयर था 60%, 60% किसका, 80% का, यानी कि अगर मैं बात करूं ए का जो शेयर होगा 80% का 60%, क्योंकि पहले भी 60 था, तो ये आ जाएगा स्टूडेंट्स 48%, यानी कि अब जो ए का शेयर रहेगा 48% रहेगा। इसी प्रकार से बी का शेयर कितना होगा, 80 का पहले कितना था 40%, इसका मतलब एट फोर थर्टी टू परसेंट, और सी का इसने क्वेश्चन में किया था 20%। अब देखिए अगर बात करें ए की, बी की, सी की, तो ए का 48%, बी का 32% और सी का 20%। देखिए बन गया टोटल 100%, वेरी इजी, राइट। अब देखिए बुक के तरीके से हम करते हैं। बुक में इसने क्या बोला, मैं फर्स्ट क्वेश्चन पढ़ता हूं स्टूडेंट्स, जो पेज 3.2 पेज पे है, illustration first, right. A and B are partner in the ratio of A, B and C are partner in the ratio of 3 upon 6, 2 upon 6, 1 upon 6. It means 3, 2, 1, right? And D is a partner for 1/6 share, 1/6 share in the profit. Find out the new ratio. बस इसने अब ये find out the new profit new ratio. अब इसने ये नहीं बताया स्टूडेंट्स इस क्वेश्चन में कि सी जो है ए से कितना लेगा, बी से कितना लेगा, सी से कितना लेगा, डी के बारे में ये नहीं बताया, राइट। तो जैसे टोटल, देखो इसको हम कैसे सोल्व करेंगे, जैसे टोटल परसेंटेज हमारी 100 होती है, इसी प्रकार से हमारा टोटल शेयर भी एक होता है, 1। अब आप ये मानकर चलिए टोटल शेयर ये है, ये टोटल शेयर है, कितना भी बड़ा कर सकते हो, टोटल शेयर ये है। उसमें से हमने क्या किया, जो 1/6 शेयर था वो डी को दे दिया। अब जो ये शेयर है ये किसका बचा, ये 3 का बचा, ए का, बी का और सी का। अब इसमें कितना कितना, ए का कितना, बी का कितना, सी का कितना। अब जितना पहले था यानी कि जो भी ये बचा इसका 3 2 1 में डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। देखिए टोटल शेयर हुआ 1, अब डी का शेयर कितना था, डी शेयर था 1 माइनस वन अपॉन सिक्स, यानी कि फाइव अपॉन सिक्स। अब ये फाइव अपॉन सिक्स कैसे आया, या तो आप एलसीएम ले लीजिएगा या 6 में से 1 माइनस गया कर दिया फाइव अपॉन सिक्स। अब जो ये फाइव अपॉन सिक्स है ये किसका शेयर बचा, ए का, बी का और सी का, क्योंकि डी का तो हम दे चुके हैं। तो अब देखिए ए का शेयर कितना, ए शेयर फाइव अपॉन सिक्स है टोटल शेयर, जैसे अभी मैंने आपको बताया था फाइव अपॉन सिक्स ये जो शेयर है ये फाइव अपॉन सिक्स है। अब इसमें ए का थ्री अपॉन सिक्स, ए का जो पहले हिस्सा था यानी कि थ्री अपॉन सिक्स ये आ गया। बी का कितना five upon six, two upon six, C का कितना five upon six, one upon six. तो देखिएगा आप फिफ्टीन अपॉन जा thirty six, ten upon thirty six, five upon thirty six. अब डी का शेयर तो हमें गिवन है students, how much, one upon six, that is the given in the question. अब देखिए ये जो ए का, बी का, सी का, डी का ये शेयर आ गया। अब देखिए इनके डिनोमिनेटर क्या है, 36 है, 36 है, 36 है, बट इसका 6 है। अब इसको 36 करना है, या तो इसको यहीं पे मल्टीप्लाई कर लीजिएगा 6 से, ऊपर भी नीचे भी, या फिर आप क्या कीजिएगा इनका एलसीएम ले लीजिएगा 36। देखिए 15, 10, 5 एंड 6। अब देखिए ये इनका टोटल भी इतना ही आएगा, 15, 10, 25, 5, 30 एंड 6, 36। तो जो इनकी न्यू रेशो होगी 15, 10, 5, 6। अगर ये शॉर्ट हो सकते हैं, सिंप्लीफाई हो सकते हैं तो हम इनको कर देंगे, अदरवाइज जो हमारी न्यू रेशो होगी स्टूडेंट्स वो 15, 10, 5, 6। Right, clear.
देखिए स्टूडेंट्स, नेक्स्ट मेथड हम करेंगे। इसने इसमें बताया कि some time the new partner purchases his share of profit from the old partner equally, यानी कि जो नया पार्टनर आने वाला होता है वो पुराने पार्टनर से अपना हिस्सा इक्वल गेन करेगा। देखिए इसको भी मैं एक बार अपनी लैंग्वेज में बताता हूँ, वही एग्जांपल कंटिन्यू करेंगे जो पहले लिया था। जैसे सपोज कीजिए A and B are partner in the ratio of 60% and the 40%, C is admitted for the 20% share, right. इस जो पहले क्वेश्चन किया था उसमें क्या किया था, ये क्वेश्चन यहीं पे उसने चुप कर दिया था, बट इसमें इसने एक लाइन और जोड़ दी, she is admitted for the 20% share which he get भी बोल सकता है, विच ही एक्वायर्ड भी बोल सकता है, which he acquired equally from both partner, equally from A and B. इसका मतलब जो सी आया वो दोनों से इक्वल इक्वल लेता है। इक्वल इक्वल मीन्स कितना लेगा। अब देखिए ए का शेयर बी का शेयर, इसका था पहले कितना 60%, इसका कितना था 40%। अब इसने कहा जो सी आया 20% के लिए which he acquired equally from both partner, it means how much the share from get from the A and how much the B, it means 20% equal equal 10%, यानी कि 10% वो इससे ले लेगा, 10% बी से ले लेगा, और सी का तो जो है, है ही वो 20%। अब देखिए न्यू रेशो की अगर आप बात करो तो न्यू रेशो कितनी हुई, 60 माइनस 10 इसकी 50% हुई, 40 माइनस 10 इसकी 30% हुई और इसकी 20% हो गई। तो जो न्यू रेशो हो गई 50 30 20, राइट। देखिए अब बुक के अकॉर्डिंग कर लेते हैं। इसमें जो है ये दिया इसने सेकंड एग्जांपल, इसने कहा देखिए Ram and Shyam, Ram and Shyam are partner in the ratio of 7-5। Ram और श्याम जो है वो 7-5 के पार्टनर हैं and they admit Gopi, Gopi is admitted for the 1/6 share, 1/6 share and which he acquired, which he acquired, acquired की जगह स्टूडेंट गेट वर्ड भी दिया जा सकता है, equally from both partner, equally from both partner, both partner means Ram and Shyam. देखिए अब आप इसको कैसे सोल-, सॉल्यूशन करेंगे। अब इसने बताया देखिए 1/6 Gopi acquired from Ram, Gopi acquired from Ram. अब देखिए गोपी का शेयर कितना था 1/6, अब कितना एक्वायर कर रहा है, टू पार्टनर्स है इक्वली कर रहा है, यानी कि दोनों से आधा आधा कर रहा है, बराबर बराबर कर रहा है। It means 1/2, ये थ्री पार्टनर्स होते तो 1/3, 4 होते तो 1/4, यानी कि बराबर का मतलब क्या हुआ स्टूडेंट्स, अगर सपोज कीजिए जैसे मैंने अभी एग्जांपल लिया था, ये दो पार्टनर थे 60 और 40 के, ठीक है, इक्वल इक्वल ले रहा है तो 10 10%। अब सपोज कीजिए ये फोर पार्टनर होते ए बी सी डी, ठीक है, इक्वल इक्वल लेता जो ई आता ट्वेंटी परसेंट के लिए तो वो फाइव फाइव ले लेता। तो इसी प्रकार से इसने क्या कहा, वन अपॉन सिक्स के लिए आया, इक्वल ले रहा है तो that is one upon two, it means one upon twelve share ले रहा है। इसी प्रकार से Gopi acquired from Shyam one upon six का one half, that is one upon twelve acquired from the Shyam. Now the Gopi's new share, Gopi new share, Gopi का शेयर था सेवन अपॉन ट्वेल्व, क्योंकि उनकी देखिए सेवन फाइव की रेशियो थी, तो आपको पता है कैसे निकालते हैं, seven plus five total share था ट्वेल्व, ट्वेल्व में से सेवन शेयर राम का, फाइव श्याम का, तो जो गोपी का शेयर था वो था सेवन अपॉन ट्वेल्व माइनस, अब इसने सेक्रीफाइस कितना किया था वन अपॉन ट्वेल्व, तो मैं क्या करूं इसमें से वन अपॉन ट्वेल्व माइनस कर देता हूं। इसी सॉरी गोपी का नहीं, ये था इसका राम का शेयर, राम शेयर, राम का शेयर था seven upon twelve minus one upon twelve. Shyam का शेयर, श्याम का जो शेयर था, श्याम का शेयर था फाइव अपॉन ट्वेल्व, सेक्रीफाइस इसने भी कितना किया वन अपॉन ट्वेल्व, राइट, और गोपी का शेयर हमें गिवन है, तो अब आप क्या करेंगे इसमें से ये हो गया कितना six upon twelve, five four upon twelve, और जो गोपी है, गोपी का शेयर कितना है, गोपी का शेयर हमें गिवन है क्वेश्चन में students one upon six, one upon six. अब ये देखिए तीनों का शेयर आ गया। इसी प्रकार से इनका एलसीएम लेंगे आप ट्वेल्व सिक्स फोर टू। अब आप इनको देखिए ये दो से जो है डिवाइड हो रहा है इजीली, तो वन टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, थ्री टू वन की न्यू रेशियो जो है वो आपकी आ जाएगी। क्लियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में यही मेथड हम करेंगे और जो बाकी के बचे मेथड हैं वो आने वाली नई वीडियो में करेंगे। थैंक्स।